प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश सीखने के नियम पढ़ेंगे। यह नियम इतने महत्वपूर्ण हैं कि आप नहीं कह सकते हैं कि हमें इंग्लिश पढ़ना छोड़ देना चाहिए। इंग्लिश बहुत ही सरल भाषा है। आज यह मेरी पहली वीडियो है। आप चैनल को सब्सक्राइब, शेयर अवश्य करें, क्योंकि इंग्लिश सीखने के ऐसे कीमती नियम आपको और कहीं नहीं मिल पाएंगे। सबसे पहले हम इस वीडियो में सीखेंगे कि ए को अ कब पढ़ते हैं और ए को ए कब पढ़ते हैं। कहीं शब्दों में ए का उच्चारण अ होता है, जैसे पिलर हो गया, और कहीं शब्दों में ए का उच्चारण ए होता है, जैसे कि बेड। परंतु यह हमें नहीं पता रहता है कि यहाँ पर अ उच्चारण क्यों हो रहा है और कहीं पर ए क्यों होता है। इस वीडियो में हम पूरी तरह से समझ पाएंगे। देखिए, समझते हैं। देखिए, ए को अ कब पढ़ते हैं। आपको कुछ शब्द याद रखने हैं। आपको कुछ शब्द याद रखने हैं। L N R N T और एन सी। जब किसी शब्द में ए उपस्थित हो और ए के बाद इनमें से कोई भी शब्द आए, वहाँ पर हम ए को अ पढ़ते हैं। जैसे नॉर्मल, नॉर्मल को हम लिखते हैं N O R M A L. यहाँ पर एल विद्यमान है। नॉर्मल, म ल, नॉर्मल, म में ओ का उच्चारण हो रहा है। यहाँ पर हम इस ए को ओ पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि म में ओ का उच्चारण हो रहा है। हमारे नियमानुसार यहाँ पर ए के बाद एल भी विद्यमान है। अब हम पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे ए को ए कब पढ़ते हैं। ध्यान दीजिए, दो शब्दों के बीच में ए आए तो भी हम ए को ए पढ़ेंगे। उदाहरण के लिए मैन, मैं में ए का उच्चारण हो रहा है। और दूसरे शब्द लेते हैं कैन, यहाँ भी ए का उच्चारण हो रहा है। एक स्थिति हो रही जब दो शब्दों के बीच में ए हो, फर्स्ट शब्द ये हुआ और दूसरा शब्द ये हुआ, बीच में ए हो और अंत में अगर ई आए तो वहाँ पर भी हम ए को ए पढ़ेंगे। मैन तो ऐसा ही लिखा जाता है। हम एक दूसरा शब्द लेते हैं कि, कि दो शब्दों के बीच में ए हो और अंत में ई हो, होना चाहिए, वहाँ पर हम ए को भी ए पढ़ेंगे। उदाहरण के लिए मेल, यहाँ पर मे में ए का उच्चारण हो रहा है। एक दूसरा शब्द और लेते हैं टेल, यहाँ पर भी टे में ए का उच्चारण हो रहा है। इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम ई को पढ़ने के नियम बताएंगे। इस वीडियो को सब्सक्राइब, शेयर अवश्य करें ताकि मैं आपको और कीमती वीडियो लेकर आ सकूं। Thank you, have a nice day.